हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Socio Point चैनल पर। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और सोशल स्ट्रक्चर ऑफ वैल्यूज़ का फर्स्ट पार्ट देख चुके होंगे, है ना। जो सेमेस्टर फाइव है, BA semester five sociology paper one, उसके सिलेबस में है आपका Radhakamal Mukerjee का एक concept The Social Structure Of Values या मूल्यों की सामाजिक संरचना, जिसका फर्स्ट पार्ट आपको मिल गया है। फर्स्ट पार्ट में आपको Radhakamal Mukerjee के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। इसके अलावा आ, हमें मूल्यों को पढ़ने की ज़रूरत क्यों होती है, है ना, भारतीय संदर्भ में, इंडियन सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में इसको आपको समझाया गया है। इसके अलावा आम, इसके अलावा आपको एक थ्योरी बताई गई है जिसका नाम है इंटीग्रेटेड थ्योरी ऑफ वैल्यूज़, है ना, मूल्यों का एकीकृत सिद्धांत। ये जो थ्योरी है ये इसका सेकंड नेम है। अब उसको इंटीग्रेटेड थ्योरी ऑफ वैल्यूज़ क्यों कहा जाता है, इसका रीज़न बताया गया है, ठीक है। अब हम लोग इस नेक्स्ट पार्ट में आ गए हैं। इसमें हम लोग जो भी लोग डिटेल में सोशल स्ट्रक्चर ऑफ वैल्यूज़ को जानना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो है ना। लॉन्ग आंसर लिख सकते हो आप, अगर शॉर्ट नोट भी बनाते हो तो आपको दोनों वीडियोस देखने चाहिए और सारे पॉइंट्स शॉर्ट में एक शॉर्ट नोट के अंदर होने चाहिए, तो अच्छा शॉर्ट नोट कहलाएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि आप लोग बहुत अच्छा आंसर अगर लिखना चाहते हो तो मैक्स वेबर का जो वैल्यूज़ से रिलेटेड थ्योरी है, उन्होंने वैल्यूज़ के बारे में जो भी बताया है उसको इससे अगर रिलेट करके बताते हो तो आंसर और ज़्यादा बेहतर बन जाता है, ठीक है। Radhakamal Mukerjee ने सोशल स्ट्रक्चर ऑफ वैल्यूज़ को इन दो बुक्स के अंदर बताया है, ठीक है। इन दोनों बुक्स के अंदर सोशल स्ट्रक्चर ऑफ वैल्यूज़ के बारे में बात की गई है। अब हम इस वीडियो में एक डेफिनेशन देखेंगे जो Radhakamal Mukerjee ने दी है वैल्यू की। इसके बाद हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे, टाइप्स देखेंगे, नेचर देखेंगे और इम्पोर्टेंस देखेंगे, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा हायरार्की ऑफ वैल्यूज़ देखेंगे, ठीक है। उन्होंने मूल्यों के संस्तरण का एक सिद्धांत दिया हुआ है, उसमें बताया कि सारे वैल्यूज़ एक जैसे नहीं होते बल्कि उनमें एक हायरार्की पाई जाती है, एक संस्तरण पाया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज कवर हो जाएंगी। देखिए ये हम लोग डेफिनेशन देख लेते हैं। ये इन्वर्टेड कोट्स पे लिखी हुई है, इसका मतलब ये word to word Radhakamal Mukerjee की ही डेफिनेशन है, ठीक है। इसको समझ लेते हैं और पढ़ लेते हैं। मूल्य सामाजिक रूप से मान्यता प्राप्त वे इच्छाएं अथवा लक्ष्य हैं जिनका सामाजिक सीख या समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा व्यक्ति के जीवन में अंतरीकरण हो जाता है और इस प्रकार यह भावनात्मक आधार पर हमारी प्राथमिकताएं, मानदंड और आकांक्षाएं बन जाती हैं। मतलब सबसे पहले देखो आ, मूल्य क्या है, मूल्य को सामाजिक रूप से मान्यता मिली हुई है, ठीक है। मतलब सारे लोग मूल्य को एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ मूल्य सही होते हैं, ठीक है। दूसरी बात, एक इंसान की जो भी इच्छा या लक्ष्य होते हैं, एक इंसान की जो भी डिज़ायर्स होते हैं या जो भी वो गोल अपना बनाता है, वो सारे के सारे वो ही बनाता है जो सोसाइटी कहती है कि हाँ ये ठीक है, है ना। अगर सोसाइटी कहती है ये गलत है तो मतलब वो आपके, वो मतलब सोसाइटी के मूल्यों के खिलाफ है, ठीक है। तो एक इंसान वो ही इच्छा या लक्ष्य रखता है जो कि सोशली अप्रूव्ड होता है, जो कि समाज मान्यता दे चुका होता है जिन चीज़ों को, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हमें पता कैसे चलती हैं कि मैं जो भी गोल बनाने जा रहा हूँ वो सोसाइटी ने उसको मान्यता दी है कि नहीं दी है, है ना। आगे डेफिनेशन पढ़ो, पता चलेगा कि इन मूल्यों के बारे में हमें पता कैसे चलता है। पता कैसे चलता है? सामाजिक सीख के द्वारा, या सामाजिक सीख को अलग तरीके से अगर कहो सोशोलॉजी की भाषा में तो सामाजिक, समाजीकरण कहते हैं इसको, समाजीकरण की प्रक्रिया, है ना। कंडीशनिंग लर्निंग या सोशलाइजेशन के थ्रू हमें पता चलता है कि क्या वैल्यू है। ये एक प्रोसेस होती है जिसके थ्रू हमें हमारे अंदर अंतरीकरण हो जाता है, किसका? मूल्यों का, ठीक है। इंटरनलाइज्ड हो जाते हैं ये सारे वैल्यूज़ इन इस प्रोसेस के द्वारा, ठीक है, इस प्रोसेस के थ्रू जो सोशलाइजेशन है, ठीक है। और जब हम ये सारी चीज़ें सोशलाइजेशन के थ्रू सीखने लगते हैं और काफ़ी हद तक सीख जाते हैं, तो जो हमारी प्राथमिकताएं होती हैं, जो हमारे प्रेफरेंसेस होते हैं, जो हमारी एस्पिरेशंस या आकांक्षाएं होती हैं, वो सारी मूल्यों के अकॉर्डिंग ही होती हैं, क्योंकि हम लोग सीख चुके होते हैं ना। तो अब आप ये डेफिनेशन समझ जाओगे आराम से कि मूल्य सामाजिक रूप से मान्यता प्राप्त वे इच्छाएं या लक्ष्य हैं, ठीक है। मूल्य वही होते हैं जो सामाजिक रूप से मान्यता प्राप्त वे इच्छाएं और लक्ष्य होते हैं जिनको हम समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा सीख जाते हैं और वो हमारे अंदर, हमारी लाइफ में और हमारे मन में अंदर अंतरीकरण हो जाता है जिनका, और फिर वो हमारी भावनात्मक आधार पर प्राथमिकताएं बन जाती हैं, हमारे मानदंड बन जाते हैं, हमारे स्टैंडर्ड, हमारी आकांक्षाएं, हमारी इच्छाएँ बन जाती हैं, ठीक है। मतलब हम पूरे के पूरे वैल्यूज़ के अधीन हो जाते हैं। एक बार इंग्लिश में पढ़ लो, फिर उसके बाद हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं। Values may be defined as socially approved desires, है ना। देखो, socially approved desires and goals, जिनको हम कैसे सीखते हैं, that the internalize through the process of conditioning learning और socialization and that become subjective preference, standards and aspirations, है ना। समझ गए होगे। अब इसका रेफरेंस कहाँ से लिया गया है? ये रेफरेंस लिखा हुआ है Radhakamal Mukerjee की डेफिनेशन है, a general theory of society book से लिया गया है, ठीक है। ये रेफरेंस आप लिख सकते हो। वैल्यूज़ के बारे में एक अलग से वीडियो है जो कि आप लोगों ने बी ए सेमेस्टर वन में पढ़ा होगा, तो वो कॉन्सेप्ट है, आपके चैनल पर भी मौजूद है ये वीडियो, ठीक है। वैल्यूज़ का अलग से अगर आप डिटेल में समझना चाहते हो तो उससे समझ सकते हो। तो आप लोग समझ गए ना कि वैल्यूज़ कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं इस डेफिनेशन से। एक सोसाइटी में जो भी लोग हैं वो आपसे, आपसे यही उम्मीद रखते हैं कि आप वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग ही काम करोगे, ठीक है। सोशल एक्सपेक्टेशन होती है वो, ठीक है, सामाजिक प्रत्याशा कह सकते हो, ठीक है।
और बहुत सारे टाइप्स के वैल्यूज़ होते हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको पता चलती जाएंगी धीरे धीरे। कैरेक्टरिस्टिक्स में आपका फर्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है, कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब विशेषताएं, यूनिवर्सैलिटी, ठीक है, सार्वभौमिकता। सार्वभौमिकता का मतलब होता है अम, हर जगह पर पाया जाना और हर समय पर पाया जाना, टाइम एंड स्पेस से इसका रिलेशन होता है। तो मतलब ये जो वैल्यूज़ होते हैं ये अलग-अलग टाइप्स से, मतलब ज़रूरी नहीं है एक ही जैसे वैल्यूज़ हों, ये आपको फर्स्ट पार्ट में क्लियर किया गया है, है ना। वो लेकिन हर जगह पर पाए जाएंगे, मतलब हर कल्चर में, हर टाइप की सोसाइटी में पाए जाएंगे और हर टाइम पीरियड में आपको ये देखने को मिलेंगे, है ना। पहले के टाइम पीरियड के वैल्यूज़ अलग थे, आज के अगर प्राचीन काल के देखो, है ना, पुराने ज़माने के देखो या आज आधुनिक समाज के देखो, तो वैल्यूज़ में डिफरेंस देखने को मिलता है आपको, ठीक है, लेकिन पाए जाते हैं और हर एक इंसान इनको सीखता है। कुछ इंसान ज़्यादा अच्छे से तरीके से सीख लेता है, कुछ कम अच्छे तरीके से सीखता है, लेकिन सभी सीखते हैं, सभी इसके अकॉर्डिंग काम करने की कोशिश करते हैं, है ना। जैसे लोग कहते नहीं, मैं बहुत, मेरे आदर्श और मूल्य बहुत ज़रूरी है मेरे लिए, मैं उन्हीं पर चलता हूँ या मैं किसी और को फॉलो करता हूँ। मतलब एक इंसान अलग-अलग तरीके से चीज़ों को सीखता है, लेकिन चलता वो वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग ही है, ठीक है। मतलब हर जगह हर समय पाया जाएगा, हर समाज में, हर सोसाइटी में, हर संस्कृति में, हर कल्चर में, ठीक है, हर एक इंसान के द्वारा इसको अपनाया जाता है, ठीक है। गतिशीलता या डायनेमिज्म, डायनेमिज्म का मतलब क्या होता है? सोसाइटी, um, जैसे आपको पता है ना कि सोसाइटी हमेशा चेंज होती रहती है, वो हमेशा एक जैसी नहीं होती, इसीलिए Sociology बहुत एक बहुत कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है, क्योंकि सोसाइटी हमेशा एक जैसी तो रहती नहीं है कि जैसे हमारे नेचुरल साइंसेस के लॉज हैं, बन गए तो एक बार बन गए, है ना, हमेशा वो कभी नहीं बदलेंगे, एक, एक क्या बोलते हैं उसको, पत्थर की लकीर कि कभी नहीं बदलना है। लेकिन सोसाइटी में ऐसा नहीं होता है, सोसाइटी हमेशा बदलती रहती है, ठीक है, तो उसके वैल्यूज़ भी बदलते रहते हैं, ठीक है। अब जैसे पहले के टाइम पे इंटरकास्ट मैरिजेस नहीं होती थी, आज होती हैं, आज बल्कि उनको बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। इस तरीके की चीज़ें हैं। आज जैसे हम लोग बहुत ज़्यादा व्हाट्सएप यूज़ करते हैं, तो व्हाट्सएप से रिलेटेड अलग-अलग मतलब वैल्यूज़ हो गए हैं कि आप अगर मीटिंग में हो या आप किसी से मिलने गए हो या आप कहीं हॉस्पिटल में गए हो, ठीक है, तो फ़ोन नहीं चलाना है, फ़ोन रिंग कर रहा है, कब साइलेंट करना है, कब, मतलब हर टाइम पीरियड में बदलते रहते हैं वैल्यूज़, ठीक है, और नए नए वैल्यूज़ भी ऐड होते रहते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट इसका कैरेक्टरिस्टिक है सिंबॉलिक एक्सप्रेशन या प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति। देखिए जो जो भी वैल्यूज़ होते हैं उसको हम लोग प्रतीकों के द्वारा अभिव्यक्त करते हैं। अब जैसे कहते हैं कि बड़ों का सम्मान करना चाहिए, तो कैसे सम्मान करते हैं हम लोग? जैसे ही कोई घर आता है तो उसको हाथ जोड़ करके उसका अभिवादन करते हैं, टीचर्स को विश करते हैं, ठीक है। या जैसे आप अगर विवाह के बारे में जानते हो तो अगर हिंदू विवाह में क्या होता है कि आग के चारों ओर परिक्रमा करके, जो भी कहते हैं फेरे लगा करके वो करते हैं, शादी करते हैं। तो मतलब क्या है कि आप उसको एक धार्मिक बंधन बना रहे हो कि आप आग को ईश्वर मानते हो, है ना, और उसके चारों ओर चक्कर लगा करके शादी कर रहे हो, तो विवाह को एक धार्मिक बंधन बना दिया आपने। तो मतलब आप वैल्यूज़ आपकी सोसाइटी के जितने अच्छे से डेवलप होंगे, सोसाइटी उतनी ही अच्छी बन, कहा जाता है कि सोसाइटी उतनी ही अच्छी होती है, ठीक है, उतना ही ज़्यादा वो कंट्रोल्ड होती है, उतना ही ज़्यादा बैलेंस्ड होती है। तो लेकिन हम लोग क्या करते हैं, फ़िलहाल वैल्यूज़ को किससे शो करते हैं, सिंबल्स से, ठीक है। Competition in competition in values, मूल्यों में प्रतिस्पर्धा, ये कैसे होता है? आ, देखो आ, आपको जैसे पता है, बताया मैंने कि सोसाइटी हमेशा चेंज होती रहती है, तो टाइम के साथ साथ बदलती रहती है। अब जैसे पहले के ज़माने में क्या कहा जाता था कि अगर आप स्त्रियों को बहुत ज़्यादा छूट देते हो तो वो स्त्रियों के लिए हानिकारक है, उनकी सुरक्षा के लिए और बाकी चीज़ों के लिए, ठीक है, ये मूल्य बना हुआ था। अब जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता गया तो कुछ लोगों ने इसका विरोध करना शुरू किया। एक बड़े ग्रुप ने, सोसाइटी के एक बड़े ग्रुप ने बोलना शुरू किया, पढ़े लिखे, कि नहीं ये ये गलत है, स्त्रियों को समानता का अधिकार दो, है ना, ये नहीं कि पति परमेश्वर है, दोनों को इक्वालिटी दो। तो कॉन्स्टिट्यूशन आया, धीरे धीरे सोसाइटी में सारी चीज़ें कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी दी गई, है ना, कि सभी समान हैं, सारे धर्म, सारे सारे जेंडर सब इक्वल हैं, ठीक है। तो स्त्रियाँ भी इक्वल हैं, ठीक है, और स्त्रियों को आगे बढ़ाने के लिए ज़्यादा ज़ोर दिया गया। तो इस तरीके से मूल्यों में प्रतिस्पर्धा देखने को मिल रही है ना, कि एक पुराने वाले ज़माने वाले लोग कह रहे हैं नहीं नहीं इसको घर में रखो, ठीक है, और एक जो जो खुली सोच वाले लोग हैं वो फोर्स कर रहे हैं कि नहीं नहीं जो स्त्रियां हैं उनको आगे बढ़ने दो, ठीक है, घर से बाहर निकलने दो, उनको भी आ, समान जो है जीडीपी जो है देश का उसमें समान भागीदारी दो, ठीक है, करने दो उनको। तो मतलब इस तरीके से क्या है, एक नया वैल्यू पुराने वाले वैल्यू से कॉम्पिटिट कर रहा है, है ना, और धीरे धीरे क्या होगा, धीरे ही धीरे होगा, इकट्ठे ही नहीं होगा, पुराना वैल्यू वैल्यू जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ये प्रोसेस बहुत लंबी होती है और धीरे धीरे होती है और हमेशा कॉन्फ्लिक्ट चला करता है, ठीक है। अब जैसे आप किसी बहुत पुराने ज़माने वाले पुराने ज़माने के लोग ले लो, है ना, मतलब जॉइंट फैमिली को ले लो जहाँ पर बहुत ज़्यादा ओल्ड विचारधारा के लोग हैं, है ना, तो वो अपने घर के सारे जितने भी लोग हैं उन पे बहुत ज़्यादा पाबंदी लगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो लोग क्या करते हैं, उसका विरोध करते हैं। मतलब एक घर के अंदर आप कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है आपको, है ना, क्योंकि वहाँ पे दो वैल्यूज़ का कंपटीशन चल रहा है, है ना, एक कह रहा है नहीं मैं सही हूँ, दूसरा कह रहा है नहीं मैं सही हूँ, है ना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपका सैंक्शनड ऑब्जेक्टिव्स, मान्यता प्राप्त लक्ष्य। ये तो आपको पता चल गया ना कि वैल्यूज़ मान्यता प्राप्त लक्ष्य होते हैं, सोसाइटी सैंक्शन कर देती है।
जो भी वैल्यूज़ होते हैं, सोसाइटी आपसे उम्मीद करती है, आपसे प्रत्याशा करती है, एंटिसिपेट कह सकते हो या एक्सपेक्टेशंस कह सकते हो, ज़्यादा सही रहेगा, सोशल एक्सपेक्टेशंस, है ना, कि आप वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग ही काम करोगे, है ना। और इसकी मान्यता किसने दी है? सोसाइटी ने दी है, सोसाइटी ने मिल करके, ठीक है। आप जितना अच्छा, आप जितना ज़्यादा मूल्यों को फॉलो करते हो, आप, आपको लोग उतना ज़्यादा अच्छा मानते हैं, कहेंगे ये बहुत अच्छी पर्सनालिटी है, ठीक है। आप जितना ज़्यादा इंटरनलाइज अच्छे से कर लेते हो सोशल वैल्यूज़ को, लोग आपको उतना ही ज़्यादा नैतिक मानते हैं, लोग उतना ही ज़्यादा एथिकल मानते हैं आपको, मतलब आपको कहेंगे इसके पास बहुत अच्छे मोरल वैल्यूज़ हैं और आपको सबसे ज़्यादा सम्मान मिलता है, ठीक है। इसके अलावा सोसाइटी में आपका कैसा स्टेटस है, कितनी, कितना सम्मान है, वो सारा का सारा वैल्यूज़ ही डिसाइड करते हैं आपके, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देख रहे हो आप, आत्मिक स्वीकृति, स्पॉन्टेनियस सैंक्शन। आत्मिक स्वीकृति मतलब क्या है? इसका रिलेशन इंटरनलाइजेशन से है, आंतरिकरण से है, क्योंकि आपने सोशलाइजेशन यानी कि समाजीकरण के थ्रू सारी चीज़ों को समझा है ना, धीरे धीरे, है ना, सारी चीज़ें समझ गए, आपको सारी चीज़ें पता चल गई किस किस कंडीशन में कैसे बिहेव करना है सही से, है ना। तो आपको कोई आके बताता नहीं है हर वक्त कि ये वैल्यू है और ऐसे करो उसको, आपको, आप खुद ही समझ जाते हो कोई भी सिचुएशन आती है कि आपको कैसे बिहेव करना है, आपको कैसे रिएक्ट करना है। तो मतलब कभी भी आपके अंदर कॉन्फ्लिक्ट नहीं चलता है कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे भी कर सकते हैं, ये इसके चार तरीके हैं, मैं किस तरीके से करूँ उसको। नहीं, आपको तुरंत पता चल जाता है कि सोसाइटी ऐसे अगर करूँगा तो ज़्यादा अच्छा मानेगी और फटाफट आप उसको कर देते हो। आपको बहुत ज़्यादा सोचने समझने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि कोई काम करने के अगर चार तरीके हैं तो चार तरीके में से मैं किसको करूँ, है ना। आप, आप चीज़ों को सीख चुके हो, आपके अंदर वो सारी चीज़ें आ चुकी हैं, इसलिए आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है किसी चीज़ को करने से पहले, ठीक है। कैसे कपड़े पहन करके घर से बाहर बाहर निकलना है, है ना, कहाँ पे जा रहे हो, तो उसको ध्यान में रख करके आप आराम से तुरंत उसी हिसाब से आप अपनी ड्रेस चूज़ कर लेते हो, ठीक है। कॉलेज जा रहे हो तो, या बर्थडे पार्टी में जा रहे हो, या अपने घर से रिलेटेड किसी शादी में जा रहे हो, है ना, अपने क्लोज़ रिलेटिव के यहाँ जा रहे हो, या इस तरीके से, है ना। तो कहने का मतलब ये स्पॉन्टेनियस सैंक्शन होता है, आत्मिक स्वीकृति होती है। आ, ये इसका रीज़न ये होता है क्योंकि आपका सोशलाइजेशन वैल्यूज़ को सीखते सीखते हुआ है, ठीक है, और वो अब आपके अंदर इंटरनलाइज्ड हो गए हैं, आंतरिकृत हो गए हैं, है ना। ये समझ गए समाजीकरण द्वारा अंतरीकरण, है ना, वैल्यूज़ को हम किस सिर्फ और सिर्फ समाजीकरण के द्वारा ही सीखते हैं, ठीक है। सबसे पहले एक बच्चे का जन्म होता है तो वो अपने घर परिवार के साथ रहता है, पड़ोस के साथ रहता है, बच्चों के साथ खेलता है, तो धीरे धीरे, है ना, इन सारे लोगों से सीखता है, फिर स्कूल जाता है, स्कूल में सीखता है, ठीक है, बड़ा होता है तो बाकी लोगों से मिलता है, तो धीरे धीरे सारी चीज़ें मतलब कैसे क्या करना है, किस, है ना, छोटे बच्चों को कैसे बिहेव करना चाहिए, बड़ों को कैसे करना चाहिए, बूढ़ों को कैसे करना चाहिए, मतलब सब आप सीखते रहते हो और सारा आपके अंदर आता रहता है और आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि जैसे आप हो और आप जर्मनी में चले जाओ, ठीक है, या कहीं किसी और कंट्री में चले जाओ, तो आपको सोचना पड़ेगा ना कि मैं अगर रेस्टोरेंट में बैठा हूँ तो ये फोक रखा हुआ है, नाइफ़ रखी हुई है एक प्लेट में, है ना, और ये रखा हुआ है, कोई डिश रखी हुई है, तो उसको कैसे खाऊं, सोचना पड़ता है ना, क्योंकि आप एक नई सोसाइटी में चले गए। बट अगर आप अपनी ही सोसाइटी में रहते हो जहाँ आपका सोशलाइजेशन हो तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको खुद ही सीख जाते हो आप, है ना, सीखना नहीं पड़ता है। तो सुस्त और आपके अंदर आंतरिक रत हो जाता है, इसलिए आपका स्पॉन्टेनियस सैंक्शन होता है, तुरंत आप रिएक्ट कर देते हो किसी भी चीज़ को लेकर के, जैसे वो सही तरीके से करना चाहिए। तो आ, यही सारी चीज़ें हैं, है ना। सोशलाइजेशन के थ्रू आप इंटरनलाइज्ड हो जाता है वो सारी वैल्यूज़, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद फटाफट से आपको काफ़ी क्लियर हो गया होगा, अब ये समझ में आ जाना चाहिए तुरंत। क्लासिफिकेशन ऑफ वैल्यूज़ किया इन्होंने, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। अगर आप नोट्स बनाते हो तो उसको मतलब नोट्स लिखते हो एग्ज़ाम में, शॉर्ट नोट या लॉन्ग आंसर, तो आपको ये मेंशन करना बहुत बहुत ज़रूरी है। इंट्रिंसिक वैल्यू बताया है और एक इंस्ट्रूमेंटल वैल्यू बताया है, एक साध्य एक साध्य मूल्य बताया है और दूसरा साधन संबंधी मूल्य बताया है, ठीक है। देखो इंट्रिंसिक वैल्यू तो बहुत हाईएस्ट क्वालिटी का होता है, जैसे कि एग्जांपल्स भी आप देख सकते हो, दूसरों की मदद करना, सच सच बोलना, हमेशा हमेशा न्याय का साथ देना, दया करना, ठीक है, सब पढ़ लेना। उसके बाद आपका एग्जिस्टेंशियल वैल्यू भी कहते हैं इसको, इंस्ट्रूमेंटल वैल्यू को, या अस्तित्व संबंधी मूल्य भी कहते हैं, साधन संबंधी मूल्य, ठीक है। साधन में क्या होता है, संपत्ति प्राप्त करना, कोई सोसाइटी में आप स्टेटस गेन करो या सत्ता आए आपके हाथ में, आप हमेशा हेल्दी रहो, ठीक है, इनसे रिलेटेड जो वैल्यूज़ होते हैं। देखो अब अब बहुत क्लियर क्लियरली इसको समझ लो, वर्ड से समझ सकते हो। इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब जो आपको अपने अंदर लाने हैं, ठीक है, जो हाईएस्ट क्वालिटी को शो करता है। साध्य मूल्य, साध्य को क्या कहते हैं, गोल, एक इंसान की ज़िंदगी का जो परम लक्ष्य है ना, जिसको शुद्ध हिंदी में कहें तो क्या है, एक अच्छा बेहतर इंसान बनना। और अच्छा इंसान कैसे बनेगा, ये सारी चीज़ें सीख करके, ठीक है। चलो ये तो हाईएस्ट हो गया। उसके बाद आप अगर आप बहुत गरीब हो, ठीक है, आपके पास पैसे ही नहीं हैं, तो आप ये सारी चीज़ें करने कैसे किसी के ऊपर दया करोगे, जब आपके पास पैसे ही नहीं है तो कैसे किसी की हेल्प करोगे, <clears throat> है ना। हमेशा अगर खाना नहीं है तो चुराने की कोशिश करोगे, न्याय तो करने के काबिल ही नहीं रहोगे, है ना। तो उसके लिए क्या है, आपको पहले तो इंस्ट्रूमेंटल वैल्यूज़ फॉलो करने पड़ेंगे, है ना। इसीलिए इन्होंने दो टाइप के बताए। साधन संबंधी मूल्य मतलब आप चीज़ों को चीज़ों तक कैसे पहुंचोगे, साधन मतलब मीडियम, है ना।
जैसे मान लो आपको कॉलेज तक पहुंचना है तो आपका गोल क्या है कॉलेज तक पहुंचना, मीडियम क्या है बस या आपकी स्कूटी या जैसे भी आप पहुंचते हो, तो मतलब वो साधन है कि जिसको आप फॉलो करके अपने गोल तक पहुंचोगे। तो गोल तो ये है, लेकिन ये तो बाद में आएगा ना, कॉलेज तो बाद में आएगा, पहले आप कैसे जाओगे वो तो देख लो। इसीलिए एग्जिस्ट एग्जिस्टेंशियल वैल्यू भी कहते हैं कि आपका एग्जिस्टेंस तो रहे इस दुनिया में, है ना, आपका अस्तित्व तो रहे। तो दो टाइप के वैल्यूज़ होते हैं। अब संपत्ति मतलब क्या, अगर आप इस दुनिया में हो तो कहीं ना कहीं रहना पड़ेगा, तो वो जगह आपकी होनी चाहिए, है ना, और कुछ ना कुछ बनना पड़ेगा आपको, तो आपका कोई ना कोई स्टेटस होना चाहिए सोसाइटी में, ठीक है। टीचर बनो या इंजीनियर बनो, डॉक्टर बनो, कुछ तो बनना पड़ेगा, है ना, सत्ता हाथ में आए आपके कुछ ना कुछ, ठीक है। उसके बाद हेल्दी भी रहना पड़ेगा, अपने हेल्थ का भी ख्याल रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। हेल्थ का, हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि मतलब आप अपने अच्छा, अच्छी दिनचर्या को बनाओ, अपने आप को डिसिप्लिन बनाओ, है ना, तभी तो आपका हेल्थ अच्छा रहेगा, ठीक है। हमेशा खुश रहो। इसके बाद आपका एक आता है मूल्यों की प्रकृति, जिसमें नेचर है ना। उन्होंने कहा कि आ, देखो ये इम्पॉर्टेंट शॉर्ट नोट अगर आता एग्ज़ाम में आपके तो इम्पॉर्टेंट रहता, लेकिन आप इसको मेंशन कर सकते हो, आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है, इसलिए मैं बता दे रही हूँ आपको मूल, मूल्य और गैर मूल्य क्या होता है। ये नकारात्मक में आ की मात्रा ज़्यादा लग गई है ना, ठीक है, चलो। वैल्यूज़ एंड डिसवैल्यूज़ क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ। वैल्यूज़ आपको पता चल गए अच्छे वाले जो सोसाइटी कहती है कि हाँ ऐसे ऐसे करना चाहिए, और डिसवैल्यूज़ क्या होते हैं। डिसवैल्यूज़ उन वैल्यूज़ को किसी कारण से लोग उसका अपोज़ करके एक अपना, अपने मतलब खुद का पर्सनल नया वैल्यू बनाने लगते हैं और फिर उसको कहते हैं कि यही सही है। जैसे आपको वैल्यूज़ में सिखाया गया ना कि जस्टिस, मर्सी, है ना, सच बोलना। अब जैसे कहा हमेशा सच बोलना चाहिए, ठीक है। अब आपने, आप, आपके पास पैसे नहीं हैं, है ना, अम, आपके पास बहुत सारी दिक्कतें हैं फाइनेंशियल, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप कहोगे कि, कि अगर मैं झूठ बोल करके मतलब अपने घर वालों के लिए भला कर सकता हूँ तो कोई बात नहीं, कर सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं, ठीक है, कभी कभार झूठ बोल सकते हैं। तो ये आपका खुद का वैल्यू है ना, पर्सनल, तो ये डिस वैल्यू आप डेवलप कर रहे हो किसकी वजह से, अपनी प्रॉब्लम्स की वजह से, आपकी खुद की पर्सनल प्रॉब्लम है और आपने एक नया वैल्यू बना लिया, ठीक है। या फिर और एग्जांपल्स क्या कह सकते हैं डिस वैल्यू का, जैसे आपने देखा कि आप किसी ऑफिस में काम कर रहे हो और आपने देखा जो बहुत ज़्यादा जिसको अच्छे से काम करना आता है तो लोग क्या कर रहे हैं, उसी के पास आ रहे हैं और उससे काम करवा ले रहे हैं, हेल्प ले ले रहे हैं और पीठ पीछे उसकी बुराई कर रहे हैं। तो आप क्या सोच रहे हो, तो आपने अपना वैल्यू क्या बना लिया कि जो सबसे बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग होता है लोग, वो, वो बेवकूफ़ होता है, है ना। जो सबसे ज़्यादा हार्ड वर्किंग इंसान होता है उसको लोग हमेशा एक्सप्लॉइट करते हैं, इसलिए हमेशा चालाक बनो, है ना, दूसरों से अपना काम निकलवाओ। तो ये सब क्या है, ये सब आपके वैल्यूज़ हैं, आपके पर्सनल, है ना। ये डिसवैल्यूज़ हैं, ये नेगेटिव हैं, ये पॉजिटिव नहीं है, ये सोसाइटी को अच्छा नहीं बनाएंगे, सोसाइटी को ख़राब कर देंगे, ठीक है। तो ये बताया Radhakamal Mukerjee ने डिसवैल्यू के बारे में। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट जो आपको बताना पड़ेगा, मतलब पड़ेगा ही पड़ेगा जब आप वैल्यू के लॉन्ग आंसर लिखोगे तो, हायरार्की ऑफ वैल्यूज़ बताया है Radhakamal Mukerjee ने। तीन टाइप के वैल्यूज़ बताए हैं और कहा है तीन टाइप के वैल्यूज़ में आपको हायरार्की मिलेगी। अब हायरार्की का मतलब तो आपको मालूम ही होगा ना, किसी चीज़ का ऊंच नीच में विभाजन, ठीक है, किसी चीज़ का अपर और लोअर कैटेगरी में डिवी-, डिवीज़न कर देना कि एक चीज़ बहुत अच्छी है, एक चीज़ थोड़ा कम अच्छी, एक चीज़ सबसे ज़्यादा कम अच्छी, ठीक है। तो इस तरीके से हायरार्की, जैसे आप कास्ट में देखते हो, अपर क्लास लोअर क्लास, है ना, तो मतलब एक को बड़ा पवित्र माना जाता है, दूसरे को अपवित्र माना जाता है, है ना। हायरार्की समझा रही हूँ आपको। अब देखते हैं वैल्यूज़ में कैसे हायरार्की की है। थ्री टाइप के वैल्यूज़ बताए हैं इन्होंने, उसको हम लोग समझ लेते हैं। देखो, एक बायोलॉजिकल वैल्यू होता है, दूसरा सोशल वैल्यू, ठीक है, तीसरा होता है आपका स्पिरिचुअल वैल्यू, ठीक है। तो सबसे जो निम्न स्तर का मूल्य होता है वो कौन सा होता है, बायोलॉजिकल। लेकिन सारे ही इंपॉर्टेंट होते हैं एक इंसान की लाइफ में, लेकिन जो उन्होंने सबसे श्रेणी में सबसे निम्न स्तर पे रखा है वो है आपका जैविक मूल्य या बायोलॉजिकल वैल्यूज़। इसमें क्या होता है, हेल्थ, एफिशिएंसी, ठीक है, सिक्योरिटी, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ, ये सारी चीज़ें आपकी ज़रूरत होती है। समझ गए ना। एक, जैसे एक इंसान है वो जन्म लेता है तो क्या है, उसको इस काबिल, जैसे ऊपर समझाया ना, साध्य साधन मूल्य में, इंस्ट्रूमेंटल वैल्यूज़ में, उसी टाइप का है ये कि आपको अपनी हेल्थ अच्छी रखनी पड़ेगी, कोई काम करने में कुशल होना पड़ेगा, आपको अपनी सुरक्षा कैसे करनी है सब डिसाइड करना पड़ेगा, जीवन बना रहे चलता रहे उसके लिए अपनी लाइफ में क्या-क्या रूल्स फॉलो करने हैं वो सब आपको डिसाइड करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये है आपका जैविक मूल्य, ठीक है। और ये इसमें आपको आ, इसका क्या आपको मतलब कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलता है कि कैसा है ये बायोलॉजिकल वैल्यू या जैविक मूल्य, ये एक इंस्ट्रूमेंटल वैल्यू है, यानी कि साधन संबंधी मूल्य है, ठीक है। ये बाह्य मूल्य है, मतलब ये आपको अपने शरीर को बनाए रखने के लिए, अपना एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए ज़रूरी, मतलब बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए ये आपका बाह्य मूल्य है, मतलब आपको बाहरी तौर पर आपका अस्तित्व बनाए रखने के लिए, आपको एग्जिस्ट करवाने के लिए, तो इसीलिए इसको एक्सट्रिंसिक बोलते हैं, इंट्रिंसिक नहीं, एक्सट्रिंसिक, ठीक है। और दूसरा फंक्शनल वैल्यू, मतलब आपको ताकि इसको इसको आप फंक्शनल वैल्यू मत कहिए, इसको आप ऑपरेशनल वैल्यू कहिए, ठीक है। O P E R A T I O N A L, ठीक है, ऑपरेशनल वैल्यू, ठीक है। मतलब वही है, सेम है कि आप जो है आ, कैसे अपने जीवन को बनाए रखो, आप अपने अपने आप को ज़िंदा रखो, उसके लिए जो जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं वो सारे अगर आप अपनाते हो चीज़ें तो क्या होता है, वो क्रियात्मक मूल्य या ऑपरेशनल वैल्यू कहलाता है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हो थर्ड लाइन में लिखा हुआ है कि आ, क्योंकि किस किस लिए ज़रूरी होता है ये, जीवन के निर्वाह के लिए और फिज़िकल डेवलपमेंट या शारीरिक विकास के लिए। समझ गए होगे ना, पूरी चीज़ सम, समझ जाओ, ठीक है। पढ़ मतलब एक बार पढ़ लो तो समझ जाओगे। थर्ड प्लेस है इसका, तीन तीन मूल्यों में से इसका तीसरा स्थान है, मतलब सबसे निम्न स्तर का इसको माना गया है कि मतलब बहुत महान काम नहीं है ये, ये वैल्यू वैल्यूज़ फॉलो करना बहुत बड़ा महान काम नहीं है, उनके कहने का मतलब है, ठीक है। बायोलॉजिकल वैल्यू कहलाता है। बायोलॉजिकल आप समझ जाओ ना, अपनी आपकी बॉडी से रिलेटेड है। अब बॉडी का मतलब क्या है, कौन आप वो वैल्यूज़ फॉलो करो जिससे आप ज़िंदा रहो, ठीक है। अब ज़िंदा रहने के लिए रोटी कपड़ा मकान तीन चीज़ें होती है ना, तो वो सारी सारी चीज़ें आपको कैसे कमानी है, तो वो सब आपको, आप किस तरह से कौन से मूल्य फॉलो करके, वैल्यूज़ फॉलो करके आप कर सकते हो, तो वो सब आपको देखना पड़ेगा, है ना, इन शॉर्ट अगर बात करें तो, ठीक है। फिर आता है आपका सोशल वैल्यू। <clears throat> सोशल वैल्यू में क्या होता है, इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें गेन करनी होंगी, अचीव करनी होंगी, कोई स्टेटस आपके पास हो, है ना, सोसाइटी में आपका कोई स्टेटस हो। अभी जैसे आपको बताया था ना मैंने कि जितना ज़्यादा अच्छा वैल्यू आप फॉलो करोगे तो लोग उतना ही ज़्यादा आपको एथिकल मानेंगे, कहेंगे ये बहुत ज़्यादा मोरल इंसान है, ठीक है, और उतना ही ज़्यादा आपका सम्मान करेंगे, ठीक है। इसके अलावा प्रॉपर्टी, अगर आपके पास रहने की अच्छी जगह जगह है, है ना, दूसरों के घर पे, मतलब आप दूसरों के घर पे मत, कहने का मतलब है कि जैसे अगर एक बेटा है, ठीक है, वो अपने माँ बाप के घर पे रहता है, ठीक है, अगर आप उसने अपनी प्रॉपर्टी ज़्यादा बढ़ा ली तो लोग उसका ज़्यादा सम्मान करते हैं ना। इसके अलावा मान लो एक इंसान के पास रहने के लिए घर ही नहीं है तो तो भी उसकी वैल्यू नहीं होगी सोसाइटी में, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो कि अभी जो लोग झुग्गी झोपड़ी बना के रहते हैं या मलिन बस्ती का नाम सुना होगा, स्लम्स का, तो उनका कोई स्टेटस है, सोशल स्टेटस है? नहीं है। मतलब खुद का घर होना चाहिए आपका, ठीक है। एथिक्स आप फॉलो करते हो, न्याय की बात करते हो, तो ये सब सोशल मतलब लोगों से जुड़ी हुई चीज़ें हैं ये, कि आपका अच्छा स्टेटस हो, प्रॉपर्टी हो आपके पास, आप एथिक फॉलो करते हो, ठीक है, सदाचार और न्याय की बात करते हो, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं ना जो आपको सोशली कनेक्ट करती हैं लोगों से, ठीक है। तो ये सोशल वैल्यूज़ हैं, तो इनका सेकंड प्लेस है, मतलब फर्स्ट वाला बायोलॉजिकल, सॉरी थर्ड वाला बायोलॉजिकल था, उसके बाद वो सबसे ज़्यादा ईजी था, ये उससे टफ है, ठीक है, तो इसका सेकंड प्लेस है।
ये ये भी साधन संबंधी मूल्य है, ऊपर वाला इंस्ट्रूमेंटल देखो ये सारे जो भी मैं बता रही हूँ ना, अगर बिना कॉपी पेन लिए बैठे हो तो बेकार है। कॉपी पेन तो लेके बैठना ही बैठना है, ठीक है, ताकि ऊपर वाली सारी चीज़ें बार बार स्क्रॉल तो इसमें कर सकते नहीं हो, पीडीएफ तो है नहीं, है ना। तो चलो इंस्ट्रूमेंटल वैल्यू अभी मैंने बताया था ना कि कैसे अपने गोल तक पहुँचना है, जो आपका परम लक्ष्य है उस तक कैसे पहुँचना है, तो उसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट ही है, ठीक है। ये भी एक्सट्रिंसिक है, मतलब अपने जो एग्जिस्टेंस है उसको अच्छा बनाए रखने के लिए। यहाँ जो जितनी बार फंक्शनल लिखा हुआ है उसको ऑपरेशनल करो, करो, ठीक है। क्रियात्मक मूल्य है, मतलब एग्जिस्टेंस से रिलेटेड है आपकी, ठीक है। और अगर आप ये सोशल वैल्यू फॉलो करते हो तो इससे फ़ायदा क्या होता है, सोसाइटी का जो ऑर्गेनाइजेशन है और ऑर्डर है वो मेंटेन रहता है, ठीक है। समाज की व्यवस्था और सामाजिक संगठन ये दोनों के दोनों मजबूत होते हैं, अच्छे होते हैं, ठीक है। I think clear हो गया होगा। उसके बाद आध्यात्मिक मूल्य, ये फर्स्ट नंबर पे है, हाईएस्ट पोजीशन, मतलब ये सबसे ज़्यादा टफ भी होगा, ठीक है। और इसमें क्या क्या आता है, सच्चाई, ठीक है, आप हमेशा सच बोलो, हमेशा सच का साथ दो, ठीक है। पवित्रता, पवित्रता का मतलब क्या है कि आप अपने मन में कभी भी गुस्सा मत लाओ, है ना, मतलब आप हमेशा अपने मन को शुद्ध रखो, किसी कभी भी ईगो मत लाओ, ठीक है, किसी को ऊंचा या नीचा मत समझो, ठीक है, सब इक्वल हैं, सबसे इक्वली ट्रीट करो। पवित्रता का मतलब मन की शुद्धता, ठीक है। सौंदर्य, सौंदर्य मतलब क्या होता है कि हमेशा नीट एंड क्लीन रहो, है ना, जैसे आ, अपने एनवायरनमेंट को हमेशा क्लीन रखो। इससे भी फ़ायदा होता है ना कि आ, देखो आ, ये हमारा वैल्यू है कि अगर आप अपने माहौल को, अपने आसपास की जगह को अच्छा क्लीन रखोगे तो आपके मन में भी अच्छे विचार आएंगे, ये भी हमारा एक वैल्यू है। तो उसकी वजह से सौंदर्य और कभी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, सौंदर्य में पवित्रता, शुद्धता सब कुछ आ जाता है, ठीक है, और क्लीनलीनेस, हाइजीन से रिलेटेड, ठीक है। गुड फेलोशिप मतलब अच्छे लोगों का साथ करो, जो नेगेटिव लोग हैं, हमेशा दूसरों की बुराई करते हैं या इस तरीके के लोग, ठीक है, उनका साथ मत करो। तो गुड फेलोशिप होनी चाहिए। और ये क्या है, अब ये सारी चीज़ें आपको अपने अंदर लानी है, इसलिए ये सब इंट्रिंसिक वैल्यूज़ हैं, ट्रांसेंडेंटल वैल्यूज़ हैं, लोकातीत वैल्यू मूल्य हैं, ठीक है। आ, मतलब इन शॉर्ट हम क्या कहेंगे, डिवाइन वैल्यूज़ हैं ये, ठीक है, दैवीय मूल्य हैं ये, ठीक है। इससे क्या होता है, आत्म परिष्कार होता है, आत्मश्रेष्ठता आती है, मतलब अपना अपनी आपकी आत्मा का परिष्कार मतलब शुद्ध होता है, आत्मा श्रेष्ठ बनती है, मतलब बहुत अच्छी हो जाती है, ठीक है, इसका हाईएस्ट पोजीशन है। Self refinement and self excellence. तो समझ गए ना बेटा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे ये तीन वैल्यूज़। इसके बाद हम लोग आ, क्या इंपॉर्टेंस है वैल्यूज़ की वो समझ लेंगे, लेकिन ये जो तीन है इनको बहुत अच्छे से नोट करना, ठीक है। ये जो आपका तीन लाइन लिखी है ना हर एक वैल्यू में, जो फर्स्ट है वो क्या है, वैल्यू का डायमेंशन है। सेकंड क्या है, वैल्यू की क्वालिटी है। थर्ड क्या है, वैल्यू की हायरार्की के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, वैल्यू का क्या डायमेंशन है। सेकंड क्या है, वैल्यू की क्या क्वालिटी है, ये वाले वैल्यू की। थर्ड क्या है, वैल्यू का क्या संस्तरण, मतलब क्या प्लेस है उसका, ठीक है। तो ये सारे तीन लाइन हर वैल्यू में आप देख सकते हो, तो यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है, सेम चीज़ें तीनों में हैं, ठीक है। तो इसकी आप एक वो बना सकते हो, टेबल भी बना सकते हो जिसमें तीनों को ऐसे करके लिख सकते हो, ठीक है, ऐसे करके बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू लिखो तीन, ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट वाला लिखो, सेकंड, थर्ड, ठीक है। तो इस तरीके से आपका बन जाएगा, ठीक है। वैल्यू के साथ इसका डायमेंशन लिख दो नीचे, यहाँ पे वैल्यू के साथ डायमेंशन लिख दो, यहाँ पे उसकी क्वालिटी लिख दो, ठीक है, इसमें तीनों की क्वालिटी लिख दो और यहाँ पर उसकी क्या हायरार्की है वो लिख दो। इस तरीके से टेबल बन जाएगी, है ना। यहाँ पे नंबरिंग कर दो, ठीक है। यहाँ पे आपको वैल्यू के साथ उसकी क्वालिटी भी लिखनी पड़ेगी, तो इस तरीके से अच्छा टेबल बन जाएगा, ठीक है। चलो अब हम लोग जल्दी से आ, इसके महत्व या प्रकार की बात कर लेते हैं। फंक्शंस क्या हैं इसके। नंबर वन है आपका सोशल ऑर्डर एंड इक्विलिब्रियम। हिंदी में क्या लिखा हुआ है, सामाजिक व्यवस्था तथा संतुलन। देखो, एक अगर हर एक इंसान अच्छी चीज़ों को फॉलो नहीं करेगा, जो चीज़ें सही हैं उन चीज़ों को फॉलो नहीं करेगा, तो क्या होगा, सोसाइटी में हमेशा कियोस होगा। अब बोलेंगे अगर झूठ बच्चों को सिखाएंगे कि झूठ बोलो, एक दूसरे का आ, सामान चुराओ, ठीक है, अब आपको जो भी ज़रूरत हो वो छीन लो, है ना, मतलब अपनी बस ज़रूरत पूरी करो, तो एक जानवर वाली सोसाइटी नहीं हो गई, है ना। वैल्यूज़ से सोसाइटी में कितना ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है, सोसाइटी में ऑर्डर मेंटेन हो रहा है और इक्विलिब्रियम भी आ रहा है, संतुलन भी हो रहा है, ठीक है, समझ गए। सोशल यूनिफॉर्मिटी एंड यूनिटी, सामाजिक एकरूपता तथा एकता। अब देखो, एक सोसाइटी में अगर एक ही जैसे वैल्यूज़ फॉलो करने करता है एक इंसान, मतलब एक सोसाइटी में एक ही जैसे वैल्यूज़ फॉलो किए जाते हैं, तो हर एक इंसान की लाइफ बहुत ईजी हो जाती है। अब जैसे मैंने कहा कि एक इंसान को अगर दूसरे सोसाइटी में भेज दो तो उसको हर चीज़ के लिए फिर से सीखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि मैं सही कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, है ना। और इसके अलावा जैसे अगर फर्स्ट वाला वीडियो देखो तो आपको पता चलेगा कि जब अगर आप एक ही भाषा वाले या एक ही जैसे कपड़े पहनने वाले या एक ही संस्कृति के लोगों से अगर बात करो, मतलब तो क्या होगा, या एक धर्म को ले लो, है ना, धर्म के लोग अगर एक साथ मिलते हैं तो उनमें दोस्ती जल्दी हो जल्दी हो जाती है, है ना। जैसे हम सब हैं तो हम सब इंडियंस हैं, ठीक है। तो अगर किसी और कंट्री के सामने जाते हैं तो अपने आप को एज अ इंडियन रिप्रेजेंट करते हैं कि वी ऑल आर इंडियन, तब हम सब एक हो जाते हैं, तो यूनिटी आ जाती है ना। अगर हम एक ही वैल्यू को फॉलो करते हैं तो उससे यूनिटी भी आती है और यूनिफॉर्मिटी भी आती है, एक रूपता मतलब एक जैसे हो जाते हैं जब। तो ये सारे करने का काम कौन करता है? वैल्यूज़ ही करते हैं, ठीक है। मानवीकरण करता है ऑफ इंडिविजुअल, व्यक्ति का मानवीकरण मतलब क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। एक इंसान होते होने के नाते आपको कैसे रहना है सोसाइटी में, है ना, तो आपको जानवर से अलग बनाता है ना। कोई भी काम कहीं पर भी तो नहीं करने लगते हो, है ना, कभी भी तो नहीं करने लगते हो। तो ये सारे वैल्यूज़ ही सिखाते हैं आपको। खाना खाना है अगर आपको तो क्लास में तो नहीं खाने लगते हो, टीचर पढ़ा रहे तो नहीं ना। या फिर अगर किसी को हेल्प की ज़रूरत हो तो आप उसकी हेल्प करते हो, है ना। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी ह्यूमैनिटी, ये सारी सही आदतें, अच्छी बातें हमें कौन सिखाते हैं? वैल्यूज़ ही सिखाते हैं। तो ह्यूमनाइजेशन करता है ऑफ इंडिविजुअल। ह्यूमनाइजेशन में आप फ़िलहाल सबसे ज़्यादा फोकस किस पे करोगे कि हम सब एक दूसरे को साथ लेकर के चलते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, ठीक है। जैसे स्त्रियों का बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हुआ है तो हम कभी भी जो मेल्स हैं वो कभी भी ये आवाज़ नहीं उठाते हैं कि आ, मतलब कभी इस चीज़ के लिए नहीं लड़ते हैं कि उनको क्यों ऐसे किया जा रहा है, हम नहीं मानेंगे, है ना। पहले होता था, अभी तो हम लोग नहीं करते हैं, है ना। अभी तो हम लोग उनको नीचा नहीं दिखाते हैं या उनको एक्सप्लॉइट नहीं करते हैं। पहले के ज़माना था तो था, लेकिन ऐसा नहीं होता है ना। ये सब ह्यूमैनिटी है हमारी, ठीक है। किसी चीज़ के लिए हम लोग इस तरीके का नहीं लड़ते हैं, एक इंसानियत के नाते हम सारी चीज़ें करते हैं, ठीक है। दया की भावना रखते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, सभी को इक्वल आने का मौका देते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, हमारी ह्यूमैनिटी है, ठीक है। व्यवहारों का निर्देशन, गाइडलाइन ऑफ बिहेवियर है, वैल्यू है ना, कि हमें कब कैसे बिहेव करना है वो सब हमें कौन बताता है, वैल्यू ही बताता है, ठीक है। वैयक्तिक अनुकूलन में सहायक, हेल्पफुल इन पर्सनल एडजस्टमेंट, ठीक है। पहले इसको एक बार आ, आ, थोड़ा इम्पोर्टेंट है ये, आ, एक पॉइंट इसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। व्यवहारों का निर्देशन का मतलब होता है कि सोसाइटी में आ, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी मान्यताएं हैं, लेकिन जो मूल्य होते हैं, मतलब प्रथाएं भी होती हैं, कहावतें भी होती हैं जो प्रचलित होती हैं, है ना, जनरीतियाँ भी होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, नॉर्म्स भी होते हैं, ठीक है। लेकिन आपको उसमें से जो वैल्यूज़ हैं उनको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, मतलब वो आपकी गाइडलाइन है। मतलब ये नहीं कि आप उस पर चलो या ना चलो आपकी मर्ज़ी, ये नहीं है। अगर आप उस पर नहीं चलोगे तो आप सोसाइटी में नहीं एग्जिस्ट कर पाओगे। जैसे अभी आपने देखा ना कितने सारे टाइप के वैल्यू थे, जिसमें से एक तो एग्जिस्टेंशियल वैल्यू था। अगर सोचो आप वैल्यूज़ को फॉलो नहीं करोगे तो कैसे जियोगे, है ना।
तो ये आपके बिहेवियर की गाइडलाइन होती है और ये आपका प्रेफरेंस नहीं होता है, मतलब आपका बिल्कुल डिज़ायर नहीं है कि आपका मन किया तो किया नहीं, बल्कि सोसाइटी ने इसको अप्रूव किया है, आपको उसी हिसाब से इंटरनलाइज कर दिया गया है आपके अंदर और आप उसी हिसाब से काम करोगे ही करोगे ऑटोमेटिकली, है ना। ये सारी चीज़ें हैं। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट था। वैयक्तिक अनुकूलन में सहायक या हेल्पफुल इन पर्सनल एडजस्टमेंट का मतलब क्या है? मतलब एक इंसान को किस सिचुएशन में कैसे काम करना है, ठीक है, ठीक है, इसका निर्धारण मूल्य करते हैं। हर एक इंसान के ऊपर कोई भी सिचुएशन पड़ती है तो वो वैल्यूज़ को क्योंकि उसने इंटरनलाइज्ड किया हुआ है, सीखा हुआ है, अंतरीकृत किया हुआ है, इसलिए वो सक्सेसफुली ये चीज़ अंडरस्टैंड कर लेता है कि उसको कैसे हैंडल करना है किसी सिचुएशन को, ठीक है। और इसी की वजह से क्या होता है, सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, और टेंशन क्रिएट नहीं होता है, इसकी संभावना कम से कम हो जाती है, ठीक है। अभी देखो, अगर आपको याद हो, वो जो टैक्सी ड्राइवर को लड़की ने पीटा था, है ना, थप्पड़ मारे थे, तो उसने <laughs> तो दोबारा से उसके ऊपर मारपीट नहीं करनी शुरू करी, है ना। उसने एक सही तरीके से चीज़ों को हैंडल किया, है ना। तो कहने का मतलब एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो मतलब वो आप आराम से समझ लोगे, बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था वो चीज़, ठीक है। तो मतलब इससे क्या होता है, सोसाइटी में हर एक इंसान एडजस्ट कर, करता है और सोसाइटी मेंटेन रहती है, ठीक है। सोसाइटी में आप आराम से रह लेते हो। कल्चरल स्टेबिलिटी, सांस्कृतिक स्थायित्व, ये संस्कृति से जुड़े होते हैं। देखो हर धर्म के भी अपने अपने मूल्य होते हैं, संस्कृति के भी मूल्य होते हैं और समाज के भी मूल्य होते हैं, है ना। बहुत सारे मूल्य होते हैं, लेकिन सारे के सारे हमें अच्छाई की तरफ ही ले जाते हैं, सही डायरेक्शन में ले जाते हैं कि चीज़ों को कैसे सही तरीके से करना है और सोसाइटी में कैसे तनाव ना हो, टेंशन ना हो और कॉन्फ्लिक्ट ना हो, आपस में संघर्ष ना हो, तो उन सारी चीज़ों से बचाते हैं हमें ये मूल्य, ठीक है। अब कल्चरल मतलब क्या है कि हर एक इंसान की जो संस्कृति है उससे जुड़े अलग-अलग मूल्य होते हैं। अब जैसे आप हो, ठीक है, आप अलग संस्कृति के हो, ट्राइब्स अलग संस्कृति के हैं, दूसरे देश के लोगों की संस्कृति अलग है, ठीक है। हमारी संस्कृति क्या है, भारतीय संस्कृति, ठीक है। यहाँ की प्रथाएँ, परंपराएँ सब कुछ अलग हैं और यहाँ के नैतिक नियम भी बिल्कुल डिफरेंट हैं, ठीक है। हम लोग हर एक इंसान की हेल्प करना हम लोगों ने सीखा है, ठीक है। हमेशा बड़ों का सम्मान करना, ठीक है। और हमेशा क्या, जो हिंदू अगर हिंदू सोसाइटी की अगर बात करें तो उनका लक्ष्य क्या होता है कि मोक्ष की प्राप्ति करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मतलब सबके अलग-अलग कल्चरल स्टेबिलिटी भी बनती होती बनी रहती है अगर वो लोग वैल्यूज़ को फॉलो करते हैं, ठीक है। वैल्यूज़ को फॉलो करने से क्या होता है, संस्कृति बनी रहती है। व्यक्तित्व का एकीकरण या इंटीग्रेशन ऑफ पर्सनालिटी, इसका मतलब क्या हुआ? अब अगर आप हायरार्की ऑफ वैल्यू को याद करो तो उसमें कितने सारे टाइप्स के वैल्यू थे जो एक इंसान को ज़िंदा रखने का और एक इंसान को बहुत अच्छा बनाने का काम कर रहे थे, है ना। एक इंसान को ये सिखा रहे थे कि वो अपने हेल्थ का, ठीक है, और अपने जैविकी आवश्यकताओं का, ठीक है, इसके अलावा अपनी आंतरिक आवश्यकताओं का कैसे आ, आ, कैसे उसको पूरा कर सकता है। तो ये सारे के सारे वैल्यूज़ बने हुए ना सबके अलग-अलग। तो एक इंसान का जो ए, एक जो वैल्यूज़ है, मतलब वो एक इंसान को क्या करते हैं, इंटीग्रेटेड पर्सनालिटी बना, उसके पर्सनालिटी का इंटीग्रेशन करते हैं, मतलब उसको उसके व्यक्तित्व को संगठित रखते हैं, ठीक है। अगर वो ये सारे वैल्यूज़ सीख लेता है, वो जो तीनों वैल्यूज़ आपने देखे ना हायरार्की में, अगर वो तीनों वैल्यूज़ सीख लेता है तो उसको संतुष्टि मिल जाती है लाइफ, उसको उससे सेटिस्फेक्शन मिल जाता है उसको अपनी लाइफ से कि हाँ मैंने सब कुछ कर लिया, ठीक है। इसी की वजह से एक इंसान खुश रहता है कि हाँ मैं बहुत अच्छा हूँ, है ना, मैंने सब कुछ कर लिया एक इंसान को जो करना चाहिए। अब ये जो एक इंसान को जो करना चाहिए, ये जो वैल्यूज़ है, ये तो सोसाइटी ने ही बनाए हैं, ठीक है, सोसाइटी ने ही बना करके रख दिए हैं। लेकिन एक इंसान, हर एक इंसान, हर एक इंडिविजुअल उसको फॉलो करता है और उससे क्या होता है, उसकी पर्सनालिटी में एक संतुलन आता है, एक बैलेंस आता है, ठीक है। तो इस तरीके से आ, उसकी पर्सनालिटी का इंटीग्रेशन होता है, मतलब ओवरऑल वो अपने सेल्फ से सेटिस्फाई हो जाता है वो सारे वैल्यूज़ को फॉलो करके, ठीक है। तो ये सारी कुछ चीज़ें थी। अगर आपको अभी भी इसमें कुछ डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही।